नमस्कार, मैं हूं अमित पालित।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। और देखिए आज की सबसे बड़ी खबर पर पल पल का अपडेट हम आपको दे रहे हैं। केजरीवाल के चक्कर में तीन राज्यों में टक्कर हो गई है। केजरीवाल के खिलाफ टिप्पणी के केस में बग्गा की गिरफ्तारी पर जबरदस्त हंगामा हो रहा है
और तीन राज्यों की पुलिस आमने सामने आ गई है। बग्गा को इस वक्त कुरुक्षेत्र के थाना सदर थानेसर में रखा गया है। punjab police बग्गा को मोहाली ले जा रही थी, लेकिन हरियाणा की कुरुक्षेत्र की पुलिस ने उन्हें रास्ते में रोक लिया और मामला अब कोर्ट तक जा सकता है,
क्योंकि यहां पर कोई भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। Delhi Police ने punjab police के खिलाफ Kidnapping का केस दर्ज किया है। कुरुक्षेत्र पुलिस ने punjab police का काफिला रोक रखा है, जबकि punjab police कह रही है कि हमने जो किया वो नियमों के मुताबिक किया है।
तो तीन तस्वीरें आप देख रहे हैं इस वक्त, तीनों तस्वीरों के जरिए समझ लीजिए कि फिलहाल क्या चल रहा है इस पूरे मामले में। पहली तस्वीर है आज सुबह करीब साढ़े आठ बजे की, जब जनकपुरी में मौजूद बग्गा के घर पर punjab police पहुंची। पहले जाकर उन्होंने बातचीत की, फिर अचानक ही वहां पर सादी वर्दी में पुलिस आती है और उनको जबरन अपने साथ उठाकर ली जाती है। उसके बाद उनके पिता पहुंचते हैं जनकपुरी थाने, वहां पर पुलिस को बताते हैं। फिर Delhi Police haryana police से संपर्क करती है और गाड़ी का नंबर देती है और रोक दिया जाता है उनकी गाड़ी को कुरुक्षेत्र में। उसके बाद उस गाड़ी को और बग्गा को और उसमें तमाम मौजूद पुलिसकर्मियों को पंजाब के थाना ले जाया जाता है कुरुक्षेत्र के, जहां पर इस वक्त उन्हें रखा गया है।
देखिए बग्गा की गिरफ्तारी पर तीन राज्यों की पुलिस अब आमने सामने आ चुकी है। punjab police का कहना है कि बग्गा की गिरफ्तारी नियमों के तहत हुई है, लेकिन Delhi Police इसे अपहरण मान रही है और केस दर्ज कर लिया गया है। उधर haryana police ने इस मामले में punjab police से पूछताछ की है।
तो आपको दो तस्वीरें दिखाते हैं, इनके जरिए आप समझिए कि आखिरकार चल क्या रहा है। एक तस्वीर में आप देख रहे हैं कि इस वक्त कुरुक्षेत्र के थाने में मौजूद हैं बग्गा। देखिए बग्गा जाते हुए नजर आ रहे हैं और सेम वही टी शर्ट पहने हुए आप बग्गा को देखेंगे उनके घर पर जनकपुरी में, जहां पर आज सुबह करीब सवा आठ बजे punjab police की टीम पहुंचती है। पहले दो लोग वर्दी में अंदर आते हैं, बातचीत करते हैं। उसके बाद बातचीत करते करते अचानक ही अंदर आप देखिए कि कई सारे सादी वर्दी में punjab police के जवान पहुंचते हैं। उसके बाद आप देखिए तजिंदर बग्गा को जबरदस्ती उठाया जा रहा है और उनको साथ ले जाया जा रहा है। तो यह पूरा का पूरा आज का सबसे बड़ा हम कह सकते हैं कि पॉलिटिकल सियासी ड्रामा बन चुका है, जिसको punjab police ने क्रिएट किया और अब इसमें एंट्री हुई है Delhi Police की और साथ ही साथ haryana police की।
बिल्कुल देखिए इस पूरे मामले में तीन राज्यों की जो पुलिस है वो अब उलझती नजर आ रही है। तीन राज्यों की पुलिस आमने सामने आ रही है और अब इन छह तस्वीरों के जरिए आप समझिए कि कैसे ये जो पूरा सियासी ड्रामा था वो शुरू हुआ। बग्गा के खिलाफ एफआईआर की कॉपी हम आपको दिखा रहे हैं। जब punjab police लेकर गई बग्गा को, वो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। लेकिन जैसे ही Delhi Police को उस बात की सूचना मिली, haryana police को सूचना दी गई और हरियाणा के कुरुक्षेत्र में रोक लिया गया punjab police को बग्गा के साथ। हालांकि BJP का प्रदर्शन इस पूरे मामले पर शुरू हो चुका है। BJP लगातार सवाल उठा रही है कि ये कार्रवाई लगातार गलत है। वहीं Delhi Police में भी हड़कंप मच गया है, क्योंकि Delhi Police ये कह रही है कि हमें इस बात की कोई भी जानकारी नहीं दी गई थी और अपहरण की एफआईआर दर्ज करा रही है punjab police के खिलाफ।
अब बग्गा पर जो बवाल है वो पूरी तरीके से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। सियासी पारा दिल्ली का चढ़ चुका है, केजरीवाल सवालों के घेरे में है, लगातार BJP उन पर सवाल खड़े कर रही है और सवाल खड़े हो रहे हैं punjab police की कार्यशैली पर भी कि अगर वो दूसरे स्टेट में कार्रवाई करने के लिए आ रही थी तो पहले से इत्तला क्यों नहीं की गई, Delhi Police को सूचना क्यों नहीं दी गई, क्यों ये इतना बड़ा लूपहोल छोड़ा गया।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।